तो सभी लोग अपनी पेन कॉफ़ी उठा के रेडी हो जाइए। एक नया टॉपिक, बहुत ही बेहतरीन टॉपिक, कितना इंपॉर्टेंट टॉपिक, और टॉपिक का नाम है young's double slit experiment. ये एक्सपेरिमेंट यंग्स नाम के साइंटिस्ट ने किया था, ठीक है। और यंग्स सर ने इस एक्सपेरिमेंट की हेल्प से किस चीज़ को डिफाइन किया, उस चीज़ का नाम है इंटरफेरेंस ऑफ लाइट, या यूँ कह लो इंटरफेरेंस ऑफ लाइट का यूज करके ये एक्सपेरिमेंट उन्होंने हमको बताया। और इसको बताने के पीछे कई सारे रीज़न रहे, कई सारे एक्सपेरिमेंट, कई सारी चीज़ें हमको समझाने के लिए सर यंग्स ने ये एक्सपेरिमेंट हमको बताया, ठीक है। तो मुझे उम्मीद है कि आप सब लोग रेडी हो गए होंगे। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए, लास्ट तक बने रहिए, बिल्कुल बेहतरीन तरीके से आज आग लगा देंगे, चिंता मत करो। young's double slit experiment आपको इस तरीके से आज मैं आपको समझाऊंगा कि आपको दोबारा ये टॉपिक, ये एक्सपेरिमेंट कहीं पढ़ने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी, ये मेरा वादा रहा आपसे। और बताइए कैसे हो, ठीक है। चलिए, टॉपिक का नाम जैसा आपको दिखाई दे रहा है young's double slit experiment. तो ये टॉपिक पढ़ने से पहले मैं आपको कुछ छोटी-छोटी चीज़ें रिमाइंड कराऊंगा जो लास्ट क्लास में मैंने आपको बताई थी कि किस तरीके से जब सुपर इम्पोजिशन होता है टू वेव ऑफ लाइट का, ठीक है। मैंने आपको बताया था सुपरपोजिशन प्रिंसिपल। सुपरपोजिशन प्रिंसिपल में क्या बात हमको बताई थी, सुपरपोजिशन जो प्रिंसिपल था उसमें सिंपली ये बताया गया था हमको कि किस तरीके से wave of light, wave of light एक दूसरे के साथ जब सुपर इम्पोज करती हैं तो उनकी इंटेंसिटी किस तरीके से ऐड होती है। तो उसके लिए एक छोटा सा मैं आपको डायग्राम समझाऊंगा, उससे आपको समझना है, ठीक है। मैंने बेटा आपको दो तरीके का, आ, क्या दो तरीके का सुपर, आ, प्रिंसिपल सुपरपोजिशन जब आपको पढ़ा रहा था तो उसमें दो केस बताए थे। एक था मेरा कंस्ट्रक्टिव सुपरपोजिशन, दूसरा था डिस्ट्रक्टिव सुपरपोजिशन। कंस्ट्रक्टिव सुपरपोजिशन ये कहता था कि कोई भी टू वेव ऑफ लाइट, कोई, कोई भी टू वेव ऑफ लाइट जब आपस में सुपर इम्पोज करती हैं तो उनकी इंटेंसिटी ऐड हो जाती है, और जब इंटेंसिटी ऐड हो जाती है तो उससे बनने वाली फ्रिंजेज, आज हम जानेंगे कि what is fringes, तो उससे बनने वाली जो फ्रिंज होती है वो bright फ्रिंज होती है, ठीक है। और जब डिस्ट्रक्टिव सुपरपोजिशन होता है तो डिस्ट्रक्टिव सुपरपोजिशन के केस में या डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस के केस में जो फ्रिंज बनती है वो डार्क फ्रिंज बनती है। ये फ्रिंज होती क्या है, इस फ्रिंज का फॉर्मेशन कैसे होता है, इस फ्रिंज का मैग्नीट्यूड किस तरीके से निकाला जाता है, वो सारी बात आज हम डिटेल में पढ़ने वाले हैं। मज़ा आ रहा है ना? तो द-, इसको शेयर करिए ज़्यादा से ज़्यादा, सभी दोस्तों पर, अपने फ्रेंड्स पर, सारे ग्रुप्स में इसको शेयर करिए, ठीक है, जिससे ज़्यादा से ज़्यादा लोगों के पास पहुंचे, ठीक है।
तुम अगर मोटिवेट मुझे करोगे तो तभी तो मैं अच्छा अच्छा कंटेंट आपके लिए लेके आऊँगा ना, है ना। तो इंटरफेरेंस जब पढ़ रहे थे तो ना तो सर यंग्स को पता था, ना तो सर यंग्स को पता था कि इसका मॉडर्न टेक्नोलॉजी में कितना हाई फाई यूज होगा आगे जाके, ठीक है। जब लाइट के बारे में स्टडी चल रही थी, जब ये बताया सर मैक्सवेल, ये नाम सुना है क्या? सर मैक्सवेल जब ये बता रहे थे कि लाइट इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव है, लाइट इलेक्ट्रोमैग्नेटिक एक कॉन्सेप्ट है ना, उनको पता था कि ये सारा जो कॉन्सेप्ट उन्होंने बताया कि आगे जाके मॉडर्न टेक्नोलॉजी में ये कितनी हेल्प करेगा, ठीक है। तो कैसे कहते हैं ना कि देखते देखते इतना सारा फॉर्मेशन, इतना सारा एक बड़ा रूप ले लिया इस टेक्नोलॉजी के अंदर जाके इन सारे कॉन्सेप्ट्स ने। तो बोलते ना कि देखते देखते क्या से क्या हो गया, सॉन्ग सुना होगा ना। हाँ बेटा, तुम इन चीज़ों में ज़्यादा ध्यान देते हो आजकल, और खैर कोई बात नहीं, ज़्यादा शायराना मत बनिए, और बन जाएंगे तो क्या दिक्कत है, फिजिक्स में थोड़ा तो चलता है फिजिक्स के लिए शायराना, ठीक है। तो चलिए अपने टॉपिक पे कि हमारा ये क्या है, एक हमने वेव ली, ठीक है, एक वेव हमने इस तरीके से ली और उस वेव को इस तरीके से रिप्रेजेंट किया। बोलो बात समझ में आई, ठीक है। इस तरीके से हमने उसको क्या कर दिया, ट्रैवल कर दिया, इस तरीके से कंटिन्यू है आगे, ठीक है। ये बात समझ में आई। ये पहली वेव है। मैं इंटरफेरेंस ऑफ लाइट का जो छोटा सा कॉन्सेप्ट है पहले उसको रिमाइंड करा रहा हूँ, उसको उठा के फिर इस एक्सपेरिमेंट के अंदर हम चिपका देंगे और समझेंगे क्या, समझेंगे कि young's double slit experiment क्या है। अब ये बात आपको समझ आई कि जो इसका एम्पलीट्यूड आपको दिखाई दे रहा है, इसको सपोज that हमने क्या ले लिया, वाई वन ले लिया। लास्ट क्लास में यही तो पढ़ा था, ये बात समझ में आई सभी को, ठीक है। उसके बाद में कोई दूसरी वेव ऑफ लाइट लेते हैं हम, कोई दूसरी वेव ऑफ लाइट यदि हम लेंगे तो उसको हमने इस तरीके से ले लिया, ठीक है, इस तरीके से। जब ये आपस में सुपर इम्पोज होंगी, यानी कि जो दूसरी वेव है मैं इसको भी कोई नाम दे देता हूं बेटा वाई टू, ये बात समझ में आई क्या, ठीक है। जब ये दोनों वेव सुपर इम्पोज होंगी तो सुपर इम्पोज होने की वजह से क्या होगा, दोनों की इंटेंसिटी ऐड हो जाएगी, और दोनों की इंटेंसिटी जब बेटा ऐड होगी तो दोनों की इंटेंसिटी ऐड होने से एक थर्ड, एक थर्ड वेव का फॉर्मेशन होगा, और जो थर्ड वेव का फॉर्मेशन होगा उसकी इंटेंसिटी काफ़ी ज़्यादा होगी, because दोनों की इंटेंसिटी ऐड हो जाएगी, ठीक, उस वजह से, ठीक है। तो देखो अगर ये तीसरी वेव कुछ इस तरीके से बनती है, इस तरीके से बनती है, तो इसका एम्पलीट्यूड तो काफ़ी ज़्यादा है इनके कंपैरिजन में। इसका एम्पलीट्यूड सपोज that Y, तो वाई का जो Y का जो मैग्नीट्यूड होगा वो y1 प्लस वाई टू होगा। यही तो मैंने इंटरफेरेंस के केस में आपको समझाया था। भाई ये चीज़ क्यों हुई? क्योंकि इंटेंसिटी ऐड हो गई थी दोनों वेव्स की। जब दोनों की वेव, दोनों वेव्स की आप इंटेंसिटी ऐड करोगे तो भाई इंटेंसिटी का मैग्नीट्यूड तो बहुत ज़्यादा हो जाएगा। फाइनल रिजल्टेंट इंटेंसिटी का जो मैग्नीट्यूड होगा, रिजल्ट, रिजल्टेंट जो मैग्नीट्यूड होगा वो काफ़ी ज़्यादा होगा। तो भैया इस टाइप के जो हमारा कॉन्सेप्ट होता है या इस टाइप का जो इंटरफेरेंस होता है या इस टाइप का जो हमारा सुपरपोजिशन होता है उसको कहते हैं कंस्ट्रक्टिव सुपरपोजिशन। ये बात समझ में आई? तो सिर्फ इतना सी, इतना आपको ध्यान रखना है, इतनी सी बात है कि जब भी इंटेंसिटी इंक्रीज हो रही हो, जब भी इंटेंसिटी इंक्रीज हो रही हो तो भैया उसको बोलते हैं हम क्या? उसको बोलते हैं हम कंस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस और सुपरपोजिशन। क्लियर? और जब इंटेंसिटी डिक्रीज हो रही हो, यदि आपका जो एम्पलीट्यूड डिस्प्लेसमेंट है अपोजिट डायरेक्शन में हो, कैसे भाई? जरूरी थोड़ी है किस तरीके से हो, इस तरीके से हो, कोई भी वेव ऑफ लाइट इस तरीके से भी तो हो सकती है, अपोजिट भी तो हो सकती है। तो जब अपोजिट होगी तो भाई क्या होगा, अपोजिट होने पर जो इंटेंसिटी है वो एक दूसरे से कैंसिल आउट होगी कि देखना इसका एम्पलीट्यूड इधर है, इसका एम्पलीट्यूड इधर है, तो इधर देखो अपोजिट है। जब अपोजिट है तो दोनों का जो इंटेंसिटी है, एम्पलीट्यूड है, वो क्या होगा, कैंसिल हो जाएगा। और जब कैंसिल हो जाएगा तो that means कि जब इंटेंसिटी कैंसिल होगी तो इंटेंसिटी कैंसिल होने की वजह से क्या होगा, क्या होगा, जो रिजल्टेंट जो इंटेंसिटी होगी वो जीरो होगी। और जब रिजल्टेंट इंटेंसिटी जीरो होगी या फिर यूँ कह लो कि कम हो जाएगी इंटेंसिटी, तो उस केस में क्या होगा, उस केस में डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस और सुपरपोजिशन होगा, जिसकी वजह से क्या है, एक डार्क फ्रिंज, अ, फ्रिंज बनेगी। डार्क फ्रिंज का मतलब जो रिजल्टेंट होगा स्क्रीन के ऊपर वो डार्क होगा, दैट मीन्स डार्कनेस मतलब अंधेरा होगा। अंधेरा कब बनता है, यानी कि समझ रहे हो ना आप, डार्कनेस कब क्रिएट होती है, ठीक है। और यहाँ पर आपको दिखाई दे रहा है जब इंटेंसिटी इंक्रीज होगी तो इस किसी स्क्रीन के ऊपर अगर इसको रिप्रेजेंट करेंगे तो उससे बनने वाला जो फ्रिंज होगी वो ब्राइट फ्रिंज होगी। दैट मीन्स कि आपको ब्राइटनेस मिलेगी, डार्कनेस नहीं मिलेगी, ठीक है। तो ये हमारा कंस्ट्रक्टिव सुपरपोजिशन होता है जिसमें इंटेंसिटी ऐड होती है। ये हमारा डिस्ट्रक्टिव इंटरफेरेंस और सुपरपोजिशन होता है जिसके अंदर इंटेंसिटी कैंसिल आउट होती है या डिक्रीज होती है, ठीक है। तो ये कॉन्सेप्ट समझ में आया। इस चीज का हम यूज करेंगे अपने young's double slit experiment. देखो यंग्स डबल स्लिट जो एक्सपेरिमेंट है हमारा, या यंग सर ने जो एक्सपेरिमेंट बताया, सिर्फ और सिर्फ ये चीज पता करने के लिए बताया कि किस तरीके से हमारी डार्कनेस क्रिएट होती है, किस तरीके से हमारी ब्राइटनेस क्रिएट होती है, फ्रिंजेस किस तरीके से। भाई डार्कनेस और ब्राइटनेस को ही फ्रिंजेस बोला गया है, ये कोई रामायण का वो नहीं है, कोई मंत्र है कि सर ये फ्रिंज फ्रिंज क्या बोल रहे हैं बार बार आप। भाई ये नाम है, ये डार्कनेस और जो हमारी ब्राइटनेस है, बस उसके लिए हमने एक वर्ड यूज कर लिया है फ्रिंजेस, ठीक है।
और ये फ्रिंजेस क्या है, ये डिफरेंट फ्रिंजेस डिफरेंट प्लेसेस पे बनती है, डिफरेंट मतलब, अ, पोजीशन में बनती है और अल्टरनेट बनती हैं, सभी के बीच की डिस्टेंस इक्वल होती है। इस चीज़ को हम समझेंगे double slit experiment के थ्रू, ठीक है। इतनी बात समझ में आई, ठीक है। अच्छा, प्रिंसिपल सुपरपोजिशन के जब मैं आपको प्रिंसिपल सुपरपोजिशन पढ़ा रहा था तो उस दिन आपको मैंने एक चीज़ और बताई थी कि जो वेव्स है वो किस तरीके से खुद को आगे ट्रैवल कराती है, खुद कैसे ट्रैवल करती है, या जो हमारा वेव फ्रंट होता है वो क्या होता है, ठीक है। जब ये क्लास स्टार्ट हुई थी, जब वेव ऑप्टिक्स स्टार्ट हुआ तो फर्स्ट डे मैंने आपको ये बताया था कि भाई ये वेव फ्रंट क्या होता है, ठीक है। भूल गए क्या, याद है तुमको? बहुत जल्दी भूल जाते हो यार आप, ठीक है। जरा ध्यान से देखो कि कोई भी, मैंने एक दिन बताया था कि भाई कोई भी क्या एक पॉइंट सोर्स है, किसका, लाइट का, ये है पॉइंट सोर्स। और ये पॉइंट सोर्स क्या काम करेगा, इससे इनफाइनाइट जो हमारी वेव्स हैं वो इस तरीके से निकलेंगी, ठीक है। जैसे एग्जांपल्स दिए थे ना, सिलेंड्रिकल सोर्स हो सकता है, लीनियर सोर्स हो सकता है, ओके, प्लेन सोर्स हो सकता है, नहीं जाने क्या क्या टाइप्स उस दिन आपको मैंने बताए थे, ठीक है। याद करो, देखना नोट्स में, नोट्स बनाने तो प्रॉपर देखना, ठीक है। तो एक्चुअली होता क्या है कि जो हमारी वेव्स है वो कुछ इस तरीके से क्या करती है, ट्रेवल करती है, दिखाई दे रहा है, ठीक है। हमारा जो ये वाला पार्ट होता है ऊपर वाला, ठीक है, किसी भी वेव का, इसको कहते हैं हम क्या, क्रस्ट। क्या कहते हैं बेटा, क्रस्ट। और जो लोअर पार्ट होता है इसको बोलते हैं हम ट्रफ। क्या बोलते हैं, ट्रफ। मैंने आपको ये बताया था जब किसी भी पॉइंट के अराउंड, जब किसी भी पॉइंट के अराउंड कोई वेव क्या करेगी, ट्रैवल करेगी, तो क्या होगा, क्रस्ट और ट्रफ का क्या होगा, फॉर्मेशन होगा। और जब हम किसी फिक्स्ड फेज में या किसी सेम फेज में स्टे करने वाले पॉइंट्स को जब हम मीट कराते हैं तो एक सरफेस तैयार होती है, उस सरफेस को कहते हैं हम वेव फ्रंट। यही तो था definition of the wave front. ये बात सभी को समझ आ रही है, ठीक है। तो यदि मैं बोल देता हूँ कि जो हमारा ये जो दिखाई दे रहा है ना क्रस्ट, यदि इस क्रस्ट को मैं क्या कर देता हूँ, मीट करा देता हूँ, तो ये क्या बन जाता है, कि वेव फ्रंट बन जाता है। भाई जरूरी थोड़ी है क्रस्ट को ही आप मीट कराओगे, क्रस्ट नहीं है बेटा, क्रस्ट, ठीक है। और यदि आप ट्रप को कर दो मीट, तब भी तो क्या बनेगा, एक वेव फ्रंट बनेगा, ठीक है। तो आप दोनों में से किसी को मीट कर सकते हैं और एक सेम फेज में मीट करा के आप वेव फ्रंट फॉर्म कर सकते हैं। ये बात समझ में आई, ठीक है। तो इसी कॉन्सेप्ट का यूज करके हम लोग क्या करेंगे, एक छोटा सा कॉन्सेप्ट समझेंगे एडवांस लेवल का, जो इससे आगे का टॉपिक है, ठीक है। ये छोटी चीज़ का यूज करके हम लोग बड़ी चीज़ समझेंगे। किस तरीके से समझेंगे, देखो कि आपको यदि इस चीज़ को समझना है तो इसको आप इस तरीके से कह सकते हैं कि मेरा यदि ये पॉइंट है कोई, ठीक है, तो सपोज that कि मैंने क्रस्ट को मिला दिया, ठीक है, तो क्या होगा, क्रस्ट को मिलाऊंगा तो एक वेव फ्रंट बन जाएगा, ठीक है।
और इस वेव फ्रंट के बनने के बाद में यदि मैं बोलूँगा कि कोई इसके ट्रप को मिला दिया जाए, ट्रप को मिला दिया जाए, तब क्या होगा, एक दूसरा वेव फ्रंट बनेगा। देखो क्रस्ट से बनने वाला वेव फ्रंट क्या है, मैंने डार्क सर्कल लिया है, ठीक है, और ट्रप से बनने वाला वेव फ्रंट को मैंने डॉटेड लाइन से रिप्रेजेंट किया है। उसके बाद में फिर से क्या आएगा, उसके बाद में फिर से आपका एक वेव फ्रंट आएगा जो क्रस्ट से बना होगा। फिर से क्या आएगा आपका, ट्रप से बनने वाला वेव फ्रंट, फिर से आपका क्रस्ट से बनने वाला। तो एक बार क्रस्ट, एक बार ट्रप, एक बार क्रस्ट, एक बार ट्रप, अल्टरनेट फॉर्म में हम इसको समझ सकते हैं। तो किसी भी पॉइंट सोर्स से बनने वाले वेव फ्रंट या निकलने वाले वेव फ्रंट अल्टरनेट फॉर्म में होते हैं, होते हैं। यानी कि आप पहले क्रस्ट को बना, ब-, ब-, बना दिया आपने, ठीक है, उसके बाद क्रस्ट ने, क्रस्ट से बनने वाला वेव फ्रंट के बाद फिर आपका ट्रप से बनेगा वेव फ्रंट, उसके बाद फिर क्रस्ट और फिर ट्रप, ठीक है। तो ये बात समझ में आई आपको, ठीक है। तो इन छोटी-छोटी बातों का भी यूज हम इस डायग्राम के अंदर करने वाले हैं और इस टॉपिक जो एक्सपेरिमेंट है हमारा इसके अंदर करने वाले हैं, ठीक है। चलिए ठीक है, डायग्राम पर अपना, अपने टॉपिक पर स्टार्ट करते हैं। तो देखिए आपको ये डायग्राम दिखाई दे रहा है, कितना प्यारा डायग्राम है, सुपर डुपर डायग्राम लेके आए आपके लिए ढूंढ के, ठीक है, और ला के चिपका दिया, ठीक है। तो ध्यान से इस डायग्राम को देखो, कितना अच्छा डायग्राम है। इस डायग्राम में आपको डिफरेंट पॉइंट्स दिखाई दे रहे होंगे। एक एस जीरो दिखाई दे रहा है स्टार्टिंग में, उसके बाद में फर्स्ट बैरियर बोला गया है उसको, उसके बाद में फिर वेव आगे ट्रेवल हुई है, उसके बाद में फिर आपको स्लिट्स दिखाई दे रही है, जिस स्लिट्स का नाम हमने एस वन और एस टू दे रखा है। तो जो एस वन जो आपको कट दिखाई दे रहा है स्लिट का, यानी एस वन जो स्लिट आपको दिखाई दे रही है, तो यहाँ से एक वेव फ्रंट निकलता है और इस जो ये वेव फ्रंट है ये क्रस्ट से बनने वाला वेव फ्रंट है। भाई ये पॉइंट सोर्स आपने माना ये सोर्स की तरह काम करेगा, एस वन स्लिट का कट एक सोर्स की तरह काम करेगा तो वेव फ्रंट निकलेगा। और वेव फ्रंट दो तरीके से हम लोग फाइंड आउट कर सकते हैं, या तो क्रस्ट के पॉइंट्स को मिला के या ट्रप के पॉइंट्स को मिला के, ठीक है। तो मान लिया हमने कि जो क्रस्ट वाले पॉइंट्स हैं, क्रस्ट वाले पॉइंट्स को मिला के जो वेव फ्रंट बन रहा है उस वेव फ्रंट को हमने येलो लाइन से रिप्रेजेंट कर दिया एस वन कट के लिए, एस वन स्लिट के लिए, ठीक है। तो इसी तरीके से ये आगे क्या कर रहा है, ये एक्सपेंड कर रहा है, फिर दूसरा वेव फ्रंट आएगा, फिर तीसरा वेव फ्रंट है, ये येलो लाइन से जो इस तरीके से दिखाई दे रहे हैं आपको। सिमिलरली बिल्कुल सेम ऐसे ही एस टू कट पे आओगे आप, कट बोलो या स्लिट बोलो, बेसिकली ये स्लिट्स बोला जाता है, डबल स्लिट्स एक्सपेरिमेंट, तभी तो इसको कहते हैं हम लोग, ठीक है। और जब एस टू की बात करेंगे तो सेम एस टू से ही क्या होगा, एक वेव निकलेगा, वेव फ्रंट निकलेगा, क्योंकि पॉइंट की तरह एक सोर्स की तरह काम कर रहा है ना, तो वेव फ्रंट्स इमिट्स होंगे यार, ठीक है, यहाँ से तो वेव फ्रंट, फ्रंट जब इमिट्स यहाँ से होंगे तो फिर से एक वेव फ्रंट निकल रहा है, इसको हमने येलो लाइन से रिप्रेजेंट कर दिया इसको भी।
फिर दूसरा वेव फ्रंट निकलेगा, फिर तीसरा वेव फ्रंट निकला। इसी तरीके से दोनों एस वन एस टू जो स्लिट्स हैं यहाँ से वेव फ्रंट निकल रहे हैं और ये सारे के सारे वेव फ्रंट्स एक दूसरे को देखो कुछ पॉइंट्स पर इंटरसेक्ट करते हुए दिखाई दे रहे हैं, ठीक है। तो एक बात याद करिए, रिमाइंड में करा देता हूं आपको, मैंने आपको ये बताया था कि भाई जो हमारे वेव फ्रंट्स होते हैं क्रस्ट से बनने वाले वेव फ्रंट होते हैं, उसके बाद में ट्रप से बनने वाला वेव फ्रंट आएगा, फिर क्रस्ट से बनने वाला वेव फ्रंट आएगा, फिर क-, ट्रप से बनने वाला वेव फ्रंट आएगा। तो अल्टरनेट फॉर्म में हम इस वेव फ्रंट को समझ सकते हैं या कंसीडर करके ले, लेके चलेंगे, ठीक है। तो ये बात आपको समझ आई। तो एक बात ध्यान से इसमें ये देखिए कि जो हमारा येलो येलो जो क्रस्ट से बनने वाले जो वेव फ्रंट्स हैं, इन सभी वेव फ्रंट्स के बीच में क्या ट्रप से बनने वाले वेव फ्रंट नहीं होंगे क्या? ठीक है, तो सभी में सारे के सारे वेव फ्रंट के बीच में ट्रप से बनने वाले वेव फ्रंट भी होंगे। तो इसका मतलब क्या है कि पहले क्रस्ट से बनने वाला वेव फ्रंट, फिर ट्रप से बनने वाला वेव फ्रंट, फिर क्रस्ट, फिर से ट्रप, ठीक है। इस तरीके से अल्टरनेट फॉर्म में ये वेव फ्रंट दोनों S one S two, अ, स्लिट से इमिट्स होंगे और एक दूसरे को इंटरसेक्ट करेंगे, ठीक है। और जब इंटरसेक्ट करेंगे तो आगे आपको क्या दिखाई दे रहा है, एक स्क्रीन दिखाई दे रही है ब्लू लाइन की। इस ब्लू लाइन की स्क्रीन पर जब आगे जाके ये वेव फ्रंट्स स्ट्राइक करेंगे, आगे जाके उससे टकराएंगे, तो वहां पर कुछ फ्रिंजेस का फॉर्मेशन होगा। फ्रिंजेस का फॉर्मेशन किस तरीके से होगा वो देखिए। जब हम इसमें देखो आपको कुछ लाइंस दिखाई दे रही हैं कि जब क्रस्ट क्रस्ट वाले वेव फ्रंट आपस में इंटरसेक्ट करेंगे, तो जब आपस में इंटरसेक्ट करेंगे उन सारे पॉइंट्स को यदि आप ऐसे मीट करोगे, देखो दिखाई दे रहा है आपको, ऐसे मीट करोगे तो आपको क्या है, कुछ फ्रिंजेस बनती हुई दिखाई देंगी जिस पे लिख रहा है maximum minimum maximum minimum maximum minimum, ठीक है। ये मैक्सिमम मिनिमम मैक्सिमम मिनिमम ये अल्टरनेट आपको दिखाई दे रही है। ये अल्टरनेट क्यों दिखाई दे रही है? क्योंकि मेरे वेव फ्रंट अल्टरनेट है भाई, ठीक है। तो वेव फ्रंट अल्टरनेट होने की वजह से फ्रिंजेस भी अल्टरनेट बनती हैं। ये बात समझ में आई सभी को? तो जब हमारे क्रस्ट क्रस्ट से बनने वाले वेव फ्रंट, दोबारा सुनिए ध्यान से, जब हमारे क्रस्ट क्रस्ट से बनने वाले वेव फ्रंट जब इंटरसेक्ट करते हैं तो एक पॉइंट्स का फॉर्मेशन होता है, एक इंटरसेक्शन पॉइंट बनता है। उन सारे इंटरसेक्ट पॉइंट को जब हम मिलाएंगे तो उससे मिलने, मिलकर बनने वाली जो फ्रिंजेज होगी वो bright fringes होगी। और bright fringes यदि है तो इसका मतलब उसकी इंटेंसिटी ज़्यादा रही होगी, और जब इंटेंसिटी ज़्यादा रही होगी तो उसको हम बोल देते हैं मैक्सिमा, मैक्सिमम, ठीक है। That means कि जो इंटेंसिटी है वो मैक्सिमम है, और मैक्सिमम अगर है इस वजह से हम उसको मैक्सिमम लिख देते हैं। जब इंटेंसिटी मैक्सिमम है तो जो फ्रिंज बनेगी कौन सी होगी? अरे वो फ्रिंज होगी bright fringes, bright, bright fringes बनेंगी, ठीक है। और यदि इंटेंसिटी लॉस है, इंटेंसिटी अगर लो है, इंटेंसिटी का लॉस यदि होता है किसी न किसी वजह से, तो हमारे क्या मिनिमम यानी कि bright फ्रिंज ना बन के डार्क फ्रिंज बनेगी, ठीक है। तो हमारी जो मिनिमम मिनिमम दिखाई दे रहा है ये सारी के सारी क्या है, ये सारी की सारी डार्क फ्रिंजेज हैं, और जो मैक्सिमम मैक्सिमम दिखाई दे रहा है ये सारी की सारी हमारी bright fringes हैं, ठीक है। तो कहने का मतलब सिर्फ सिंपल सा इतना है, इतना सा मतलब है कि जो एस वन एस टू से जो वेवलेट्स निकल रहे हैं, जो वेव फ्रंट निकल रहे हैं, ये वेव फ्रंट यदि क्रस्ट से बने हैं तो उनका इंटरसेक्शन पॉइंट को मिलाते हैं तो वो आगे जाके स्क्रीन पर क्या देते हैं, वो देते हैं हमारे bright फ्रिंज। और यदि हमारा एक क्रस्ट से निकला वेव फ्रंट, एक ट्रप से निकला वेव फ्रंट इंटरसेक्ट करता है, ये दोनों अलग-अलग होके भी तो क्या कर सकते हैं, इंटरसेक्ट कर सकते हैं। जरूरी तो नहीं क्रस्ट वाले वेव फ्रंट इंटरसेक्ट करेंगे, तो क्रस्ट वाला वेव फ्रंट और एक ट्रप वाला वेव फ्रंट भी तो इंटरसेक्ट कर सकता है। तो जब ऐसे केस में इंटरसेक्शन होगा, यानी कि जब आपका क्रस्ट से निकला वेव फ्रंट और ट्रप से निकला वेव फ्रंट जब आपस में इंटरसेक्ट करेंगे दो तरीके के वेव फ्रंट, तब एक इंटरसेक्शन पॉइंट भी तो बनेगा। उस, इस टाइप के इंटरसेक्शन पॉइंट्स को यदि आप मीट करोगे और आगे जाके जब स्क्रीन पर उसको रिप्रेजेंट करोगे, स्क्रीन पर उसकी फ्रिंजेस लोगे, तो क्या होगा, तो उससे निकलने वाली जो फ्रिंज होगी वो मिनिमम यानी कि डार्क फ्रिंजेस होगी, डार्क फ्रिंजेस होंगी सारी की सारी, या डार्क फ्रिंज होगी, ठीक है। वो डार्क क्यों हो गई, क्योंकि एक तो ट्रप से निकलने वाला वेव फ्रंट, भाई ट्रप से निकलने वाला वेव फ्रंट है, ठीक है, और एक क्रस्ट से निकलने वाला वेव फ्रंट है, तो ट्रप से और क्रस्ट दोनों अलग टाइप के हो गए ना, अपोजिट हो गए ना। तो अपोजिट होने की वजह से क्या होता है, इंटेंसिटी का लॉस होता है। यही तो बताया था प्रिंसिपल सुपरपोजिशन के अंदर इंटरफेरेंस ऑफ लाइट जब मैं आपको पढ़ा रहा था अभी, तो यही तो बताया था कि अपोजिट कंडीशन में होती है अगर वेव सुपर इम्पोजिशन या सुपर इम्पोज, जब wave of lights opposite, opposite condition में सुपर इम्पोज होती हैं तो अपोजिट डायरेक्शन में क्या होता है, इंटेंसिटी का लॉस होता है, यानी कि डिस्ट्रक्टिव सुपरपोजिशन जब होता है तो लॉस होता है, इस वजह से डार्क फ्रिंजेस बनेंगी, ठीक है। तो सेंटर, स्क्रीन का सेंटर दिख रहा, दिखा है आपको, स्क्रीन के सेंटर पर आपको क्या लग रहा है, स्क्रीन के सेंटर पर आपको दिखाई दे रहा है मैक्सिमम, उसके बाद में फिर मिनिमम, फिर मैक्सिमम, फिर मिनिमम, मैक्सिमम, दोनों साइड में इस तरीके से फ्रिंजेस बनेंगे, ठीक है। तो ये जो एक पैटर्न है, ये एक फ्रिंजेस का पैटर्न है, किस तरीके से फ्रिंजेस बनती हैं, ठीक है। तो जब दो स्लिट्स का हम यूज करते हैं तो एस वन एस टू क्या करते हैं, एक पॉइंट की तरह काम करते हैं, पॉइंट सोर्स की तरह काम करते हैं, दोनों वेव फ्रंट इमिट्स करते हैं। जब वो वेव फ्रंट्स एक जैसे होते हैं, यानी कि क्रस्ट वाले वेव फ्रंट्स इंटरसेक्ट, इंटरसेक्ट करते हैं, एक दूसरे को कट करते हैं, तो bright fringes देते हैं, जिसको मैक्सिमम कहते हैं, मैक्सिमा इंटेंसिटी, आप मैक्सिमम इंटेंसिटी होने की वजह से जो सा होता है। और जब हमारे क्रस्ट वाले वेव फ्रंट और एक ट्रफ वाला वेव फ्रंट जब मीट करता है, इंटरसेक्ट करता है, तो dark fringes देता है, ठीक है। तो ये पूरा जो कॉन्सेप्ट है सर यंग्स यानी कि यंग्स नाम के साइंटिस्ट ने बताया था और इन्होंने ये बताया था कि किस तरीके से इस जो हमारे डायग्राम है इस इसका फाइनल कैलकुलेशन या फाइनल कॉल ये रहा कि किस तरीके से डार्कनेस क्रिएट होती है, किस वजह से या किस तरीके से हमारी ब्राइटनेस क्रिएट होती है, अंधेरा कब मतलब होता है, ठीक है, उजाला कब होता है, ठीक है। तो ये चीज़ें हमने समझी इस डायग्राम से, जैसे कि स्क्रीन पर आपको दिखाई दे रहा है मैक्सिमम मिनिमम, ठीक है, मिनिमम का मतलब डार्कनेस, अंधेरा, ठीक है। तो ये यंग्स का double slit experiment रहा, ठीक है। तो यंग्स का double slit experiment मैं होप करता हूँ सभी को बिल्कुल समझ में आया होगा। बिल्कुल अगर यदि समझ में कम आया है तो वीडियो को बैक करके फिर से देखिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करिए सारे फ्रेंड्स में, सारे ग्रुप्स में, ठीक है। कोई भी डाउट हो, ठीक है, तो कमेंट बॉक्स में डालिए, मैं डेफिनेटली आपको क्या करूँगा, रिप्लाई करूँगा, ठीक है। ये बात सभी को समझ आ रही है यहाँ तक, तो कोई डाउट हो तो बताना। बहुत इंपॉर्टेंट टॉपिक है, पढ़ते जाना पढ़ते जाना मेहनत से यार, ज़्यादा टाइम आपको नहीं एग्जामिनेशन में, एग्जाम्स में ज़्यादा टाइम नहीं है, बस कुछ ही टाइम की बात है यार, एक दो महीने लगा दो जान, इतने कमज़ोर थोड़ी हो आप, ठीक है। तो इसमें एक चीज़ और इम्पॉर्टेंट होती है बेटा कि जो हमारा अभी हमने double slit experiment पढ़ा, तो double slit experiment में सिर्फ इतना बताया गया था कि किस तरीके से फ्रिंजेस बनती हैं। तो ये चीज़ आप हमने आ, उसमें बहुत अच्छे से समझी, आपको समझ भी आई होगी कि किस तरीके से हम लोगों का जो फ्रिंजेस फॉर्मेशन होता है किसी भी स्क्रीन के ऊपर, स्क्रीन के ऊपर होता है, ठीक है। तो ये बात आपको क्लियर हुई कि भाई dark fringes और bright fringes जो बन रही हैं वो किस वजह से बनती हैं, रीज़न क्या होता है उनका। यही चीज़ तो हमने सीखी double slit experiment से। उसके बाद में कई बार आपसे ये पूछ लिया जाता है कि भाई जो हमारी फ्रिंजेस बन रही हैं किस वजह से बन रही हैं, ये बात तो ठीक है समझ में आता है, लेकिन जो फ्रिंजेस बन रही है उसकी विड्थ क्या है, उसकी विड्थ क्या है, मतलब कहने का ये है कि जो उसका मैग्नीट्यूड है फ्रिंजेस का वो कितना है। अब भाई उसका मैग्नीट्यूड यदि आपसे पूछ लिया जाता है, उसका मैग्नीट्यूड तो double slit experiment नहीं बताता भाई, double slit experiment तो सिर्फ रीजन बता सकता है ना। तो यदि मैग्नीट्यूड आपको पता करना है, मैग्नीट्यूड आपको बताना है, तो उसके लिए आपको छोटी सी कैलकुलेशन करनी पड़ेगी और उस कैलकुलेशन करके एक बहुत ही ज़बरदस्त एक फार्मूला हम लोग निकालेंगे और उन फार्मूले का यूज़ करके फिर हम उसका मैग्नीट्यूड निकालेंगे डिफरेंट टाइप की फ्रिंजेस का। Different type means dark fringe और bright fringe, ठीक है। तो देखिए ये डायग्राम आपको दिखाई दे रहा है, इस डायग्राम के अंदर क्या है कि यहाँ पे एक सोर्स ले रखा है। बस चीज़ों को ना स्टेप बाय स्टेप पढ़ते रहिए, हवा में तीर चलाओगे ना बेटा तो तुम बता रहा हूँ कहाँ से कहाँ पहुँचोगे, ठीक है। हवा में तीर नहीं चलाना है किसी को भी, ठीक है, सिर्फ स्टेप बाय स्टेप चीज़ों को देखते जाइए, डेफिनेटली समझ में आपको आएगा। देखो यहाँ से एक सोर्स ले रखा है हमने, लाइट का सोर्स ले रखा है और इस लाइट के सोर्स से जो वेव फ्रंट है वो इमिट्स हो रहा है। देखो ये इमिट्स हो रहा है, ठीक है। जब ये वेव फ्रंट आगे इस वाली स्लिट से या इस वाली स्लिट्स को स्ट्राइक करेगा। इसका मतलब ये है कि हमने दो स्लिट्स ले रखी हैं, एस वन और एस टू। यही तो हमारा double slit experiment था प्यारे बच्चों, यही तो था, ठीक है। अगर मैं इस सोर्स से निकलने वाले वेव फ्रंट को ये एस वन और एस टू स्लिट्स से अगर स्ट्राइक कराता हूँ, एस वन और एस टू स्लिट से इसको जब ये, ये स्ट्राइक कराता हूँ तब क्या होगा, तो कुछ वेव फ्रंट का हिस्सा एस वन स्लिट से इस पूरे पोर्शन के अंदर एंटर करेगा। भाई वेव फ्रंट आपका ऐसे आ रहा है, इस जब इस तरीके से आएगा तो इस वाले पोर्शन से ये क्या करेगा, स्ट्राइक करेगा, टकराएगा, ठीक है। और जब ये टकराएगा तो ये यहाँ से क्या है, एक कट है इस पोर्शन के अंदर एंटर होने का, एस वन जो कट दिखाई दे रहा है जिसको स्लिट्स हम लोग बोल रहे हैं, ठीक है, ऐसे ही एक कट ये है। जब ये दोनों कट से जब वेव फ्रंट टकराएगा, स्ट्राइक करेगा, तो वेव फ्रंट का कुछ पार्ट इस वाले पोर्शन के अंदर इंटर कर जाएगा, ठीक है। बाकी का जो पार्ट है, बाकी का जो पार्ट है, बकाया जो पार्ट है वेव फ्रंट का, वो इस कार्डबोर्ड से टकरा के वापस इसी मीडियम में रह जाएगा। ये बात सभी को समझ आई। जब यहाँ से ये एंटर करेगा वेव फ्रंट और यहाँ से जब एंटर करेगा तो ये एस वन और एस टू जो स्लिट्स दिखाई दे रही है, जो कट दिखाई दे रहे हैं, ये पर्सनली, ये पर्सनली एक सोर्स की तरह फिर से दोबारा काम करने लग जाएंगे, यानी कि खुद एक सोर्स की तरह काम करेंगे। और जब सोर्स की तरह काम करेंगे तो फिर से वेव फ्रंट यहाँ से इमिट्स होंगे, और जब फिर से वेव फ्रंट इमिट्स होंगे तो वो खुद को आगे इस तरीके से क्या करेंगे, ट्रैवल करेंगे, ठीक है। तो इसका मतलब ये है कि जो वेव फ्रंट है या जो वेव्स है आपकी इस वाले पोर्शन के अंदर आ चुकी हैं, ठीक है। एक बात बताइए, जब यहां से वेव फ्रंट क्रिएट होगा, एक नया वेव फ्रंट यहां से जनरेट होगा, वो वेव फ्रंट कुछ इस तरीके से यदि इस पर आएगा, इस पर सेंटर, ये क्या एक स्क्रीन है, इस स्क्रीन का सेंटर सी है। यदि मेरे को कोई वेव फ्रंट यहाँ से यहाँ लाना है तो उसको कुछ डिस्टेंस कवर करनी पड़ेगी। सिमिलरली यहाँ से कोई वेव फ्रंट मुझे यहाँ लाना है तो इसको भी क्या करना पड़ेगा, एक डिस्टेंस कवर करनी पड़ेगी। ये वाली डिस्टेंस और ये वाली डिस्टेंस क्या दोनों क्या हैं, इक्वल है क्या? दोनों को इक्वल पाथ या इक्वल डिस्टेंस कवर करना पड़ेगा। और जब यहाँ पर दोनों को इक्वल कवर करना पड़ेगा तो हम कह सकते हैं यहाँ पर क्या है कि एक तरीके से जो हमारी फ्रिंजेस बनेगी वो सेंटर पे एक फ्रिंजेस बनेगी, ठीक है, सेंटर पर एक फ्रिंजेस बनेगी, आप कह सकते हो कि bright fringes बनेगी, ठीक है, तो bright fringes बनेगी, ठीक है। लेकिन ये तो बात चलो समझ में आता है, ठीक है, लेकिन मैं बोलूँगा कि यदि पी पॉइंट पर बेटा क्या करना है, एक फ्रिंजेस बनानी है आपको, क्या, एक पी पॉइंट पर एक फ्रिंजेस बनानी है, मान लो कि वो भी bright fringes बनानी है पी पॉइंट पर, तो यहाँ से जो वेव फ्रंट है उसको यदि पी पर ले जाएंगे तो यहाँ से यहाँ तक एक उसको डिस्टेंस या पाथ कवर करना पड़ेगा। भाई एस वन से आपको यहाँ वेव फ्रंट ले जाना पड़ेगा, क्यों? क्योंकि आपको अब फ्रिंजेस आपको यहाँ बनानी है, तो ये वाला ऐसे ट्रेवल ना करा के बेटा इसको ऐसे ट्रेवल कराना पड़ेगा। ये बात समझ में आई, ठीक है। सिमिलरली यहाँ से निकलने वाले वेव फ्रंट को भी कहाँ के, कहाँ पर ले जाना पड़ेगा, पी पर ले जाना पड़ेगा। लेकिन अभी पहले केस में आप यहाँ से इसको यहाँ लेके आ रहे थे, तो एक चीज़ ध्यान से देखिए, यहाँ से जब इस वेव फ्रंट को आप यहाँ पे लेके जाओगे, वेव को यहाँ पे लेके जाओगे, तो इस पर क्या करना पड़ेगा, वेव को काफ़ी डिस्टेंस या पाथ कवर करना पड़ेगा। इसका मतलब ये है कि ये वाला पाथ तो बहुत छोटा है, इसके कंपैरिजन में ये पाथ काफ़ी बड़ा है। That means कि इस वेव को कम चलना पड़ेगा, कम ट्रेवल करना पड़ेगा, और इस वाली वेव को ज़्यादा, अ, पाथ ट्रेवल करना पड़ेगा। ये बात सभी को समझ आई। और जब कम या ज़्यादा पाथ ट्रेवल करना पड़ेगा दोनों वेव को, तो दोनों के बीच में पाथ डिफरेंस आएगा। क्या आएगा बेटा? पाथ डिफरेंस आएगा, ठीक है। और जब दोनों के बीच में पाथ डिफरेंस आएगा तो उसका सॉल्यूशन करने के लिए बस हमें एक अरेंजमेंट लगना, अ, करना है, बस कुछ नहीं है, सिर्फ अपनी सिंपलिसिटी के लिए हम लोग ये काम करेंगे, जैसे हमारी क्या है कि कैलकुलेशंस क्या आसान हो जाए। तो हम लोग क्या करेंगे कि जो एस वन जो हमारा स्लिट्स है, यानी कि इस पॉइंट से क्या करेंगे, इस पॉइंट से एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे हम लोग बड़ी वाली वेव के ऊपर। ये बात समझ में आई कि नहीं आई आपको? यानी कि जो हमारा ये पॉइंट्स दिखाई दे रहा है, इस पॉइंट से एक परपेंडिकुलर ड्रॉ करेंगे जो हमारी बड़ी वाली वेव है या बड़ा वाला जो पाथ है इस वाली वेव के ऊपर, ठीक है। परपेंडिकुलर का मतलब तब जानते हैं, मैथमेटिक्स के स्टूडेंट है भाई, 90 डिग्री होता है, that is clear, ठीक है। जब ये परपेंडिकुलर होगा तो हम क्या करेंगे, जो हमारा ये स्लिट्स का ये पॉइंट्स दिखाई दे रहा है इसका सेंटर, यहाँ से क्या करेंगे, एक लाइन और करेंगे हम लोग, पी को मीट करेंगे। जब ये पी को हम मीट करेंगे तो क्या होगा, तब यहाँ पर भी क्या है, एक इंटरसेक्शन पॉइंट आएगा। जब ये इंटरसेक्शन पॉइंट यहाँ पे आएगा तो यहाँ पर भी ये क्या है, परपेंडिकुलर आएगा। इतनी बात समझ में आ रही है सभी को भाई? ये बात सभी को समझ आई कि नहीं आई? ठीक है, तो ये हमारे परपेंडिकुलर दो 90 डिग्री के एंगल फॉर्म हो गए, क्लियर। उसके बाद में ऐसा हमने सिर्फ इसलिए किया कि यदि हम इसको परपेंडिकुलर डालते हैं तो ये वाली साइड्स जो एस वन पी दिखाई दे रहा है आपको और ये एम और पी दिखाई दे रहा है, ये दोनों इक्वल हो जाएंगी, ठीक है। तो इक्वल करने के लिए सिर्फ हमने परपेंडिकुलर ड्रॉ किया है बस, और कोई तीर नहीं मारा है, ठीक है। इतनी बात समझ में आई आपको, ठीक है। उसके बाद में यदि, यदि हमने ये इक्वल कर लिया है तो बेटा ये इक्वल करने के बाद में जो एस टू एम बचा, देखो ये वाली चीज़ कितनी प्यारी चीज़ दिखाई दे रही है, एस टू एम, ये क्या निकल गया, निकल के आ गया बेटा, ये पाथ डिफरेंस निकल के आ गया। क्या पाथ डिफरेंस, कि यदि ये इस तरीके से ट्रैवल करती हैं तो इनके बीच में जो पाथ डिफरेंस क्रिएट हो रहा है एस टू एम, वो हमने निकाल लिया, ठीक है। तो एक्चुअली हम लोग क्या करेंगे, bright fringes की position, position of bright and dark fringes निकालने के लिए जा रहे हैं हम लोग, ठीक है, फार्मूला प्रूव करने के लिए जा रहे हैं। तो उसके इसमें हमने एस टू एम क्या निकाल लिया, पाथ डिफरेंस, जिसको मैंने नीचे भी लिख रखा है, path difference equals to S two M. ये बात सभी को समझ आ रही है कि नहीं आ रही? तो जरा ध्यान से देखो, यहाँ पर आपको कुछ एंगल्स दिखाई दे रहे हैं।
ये एंगल्स आपको दिखाई दे रहे हैं, कुछ ट्रायंगल्स दिखाई दे रहे हैं। ये एंगल मैंने थीटा ले रखा है, ठीक है। कौन सा वाला एंगल है? ये वाला एंगल थीटा ले रखा है और ये वाला एंगल थीटा ले रखा है, ठीक है। ये बात सभी को समझ आ रही है क्या? ठीक है। अब एक चीज ध्यान से समझिए आप कि जो ये एंगल आपको दिखाई दे रहा है थीटा और एम और ये वाला ट्रायंगल यानी कि S one S two M, ये जो ट्रायंगल आपको दिखाई दे रहा है, इस ट्रायंगल के अंदर बेटा एक छोटू ट्रायंगल और है, कौन सा? जरा एस वन और आपका इसको, इस पॉइंट्स को भी कोई नाम दे दो, ठीक है, और इस पॉइंट्स को भी नाम दे दो कोई, ठीक है। मान लो कि ये क्या हो गया हमारा ओ हो गया, और मान लो कि ये ओ डैश हो गया, ये वाला, ये वाला, तो S one O O dash, ठीक है। तो ये एक छोटू ट्रायंगल और एक ये बड़ा ट्रायंगल, दो ट्रायंगल समझ में आए क्या? दोनों ही की ट्रायंगलों में एक एंगल क्या है, 90 डिग्री दिखाई दे रहा है क्या? ये बात सभी को समझ आ रही है, ठीक है। तो बस इसी चीज़ को ध्यान में रखते हुए हम लोग एक कैलकुलेशन करेंगे यहाँ पर। ये चीज़ देखो क्या है यहाँ पर कि ये जो आपको दिखाई दे रहा है कौन सा ट्रायंगल, एस वन और आपका एम, यानी कि एस वन एम और एस टू, ये वाला एस टू पॉइंट, ये एस टू पॉइंट है, ठीक है। तो यहाँ पर यदि मैं साइन थीटा की फॉर्म लिखूंगा तो ये आएगा मेरा sine theta equals to sine theta के, जो साइन थीटा का जो फॉर्मूला होता है क्या होता है, याद करो क्या होता है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस, ठीक है। तो मतलब इसको लिखेंगे पी अपॉन एच। याद आया क्या सभी को या नहीं आया, ये भी नहीं जानते क्या, ठीक है, परपेंडिकुलर अपॉन हाइपोटेनियस, ठीक है। जरा ध्यान से देखो, इसमें परपेंडिकुलर क्या दिखाई दे रहा है, हाइपोटेनियस क्या दिखाई दे रहा है। ये जो हाइपोटेनियस है यानी कि ये 90 डिग्री है, तो इसके सामने क्या होगा, हाइपोटेनियस होगा, यानी कि एस वन और एस टू क्या हाइपोटेनियस होगा। और जिसको नाम दे रखा है मैंने D, D is a distance between S one and S two slits, clear. अब यहाँ पर यदि एस वन और एस टू के बीच की डिस्टेंस की बात करूंगा, that means कि मैं हाइपोटेनियस की बात कर रहा हूं, और हाइपोटेनियस की बात करूंगा तो मतलब मैं इसको डी लिख सकता हूं। तो फाइनली जो मेरा परपेंडिकुलर हो जाएगा वो S to M, that means so we can write it sine theta equals to perpendicular at perpendicular is S to M, S to M upon hypotenuse is D. ये बात समझ में आई। So finally we can write S2M equals to sin theta D. हाँ भाई, बात समझ में आया सभी को? Sin theta, sin theta D, ये थीटा लगा लेने से sin theta D, ठीक है। इनका बस कुछ नहीं गया, सिर्फ क्रॉस मल्टीप्लाई किया है, ठीक है। इतनी बात समझ में आई कि जो एस टू एम है ये क्या है, it is a path difference, ठीक है। Path difference is denoted by डेल या डेल्टा, ठीक है। हम लोग पाथ डिफरेंस को डेल्टा से रिप्रेजेंट कर सकते हैं और जब इसको आ, डेल्टा के फॉर्म में लिखेंगे तो कुछ इस तरीके से लिख सकते हैं, ठीक है। तो ये हो जाएगा मेरा साइन थीटा डी। ये बात सभी को समझ आई क्या? ठीक है। अब यदि हमें साइन थीटा डी को यदि आगे सॉल्व करना है तो हम लोग क्या करेंगे भाई, जो पाथ डिफरेंस है हमारा एस टू एम है, साइन थीटा है, डी है, जो इक्वेशंस आपको दिखाई दे रही है, इसका यहाँ से आगे क्या करेंगे। देखो एक्चुअली ये एंगल्स जो होते हैं ना बच्चे, ये बहुत छोटे छोटे एंगल्स होते हैं। जो ये हमारे डायग्राम्स के अंदर जो ट्रायंगल्स बन रहे हैं ना, ये बहुत छोटे छोटे होते हैं। Almost sine theta tan theta के टर्म्स में लिखा जा सकता है, ठीक है, छोटे होने की वजह से, ठीक है। तो हम इसको क्या लिख सकते हैं, हम इसको लिख सकते हैं आपका del equals to tan theta D. इतनी बात समझ आई आपको? तो अब यहाँ पर जो टेन थीटा आपको दिखाई दे रहा है, इससे टेन थीटा का काम तमाम कर देंगे। अब देखो कैसे करेंगे सर काम तमाम। टेन थीटा का फॉर्मूला भाई कौन कौन जानते हैं? टेन थीटा इक्वल्स टू क्या होता है बेटे भाई, क्या होता है? एक फॉर्मूला पढ़ा होगा आपने, पाकिस्तान भूखा प्यासा हिंदुस्तान हरा भरा। पाकिस्तान भूखा प्यासा मतलब कैसे समझेंगे इस चीज़ को, मैं यहाँ समझाता हूँ। देखो एक ट्रिक है हमारे पास है बस, पाकिस्तान भूखा प्यासा, P for Pakistan, B for भूखा और पी फॉर प्यासा। कितने यार बचपन के छोटे छोटे फॉर्मूले में कॉन्सेप्ट या ट्रिक है यार याद करने की चीज़ों को, हैं। हिंदुस्तान हरा भरा, है ना भाई, ये होता है हमारा साइन थीटा, ये होता है हमारा कॉस थीटा, ये होता है हमारा टेन थीटा। दैट मीन्स कि टेन थीटा की जो वैल्यू होती है P four P P by B, that means perpendicular upon base, ठीक है। So we can write tan theta equals to perpendicular upon base, ठीक है। जरा टेन थीटा देखो, देखो देखो थीटा दिखाई दे रहा है आपको, इस वाले ट्रायंगल के अंदर आपको एक थीटा दिखाई दे रहा है, इस ट्रायंगल से टेन थीटा की वैल्यू निकालनी है अब आपको परपेंडिकुलर और बेस के टर्म में, ठीक है। इतनी बात समझ में आई? जरा परपेंडिकुलर दिखाई दिया क्या, एक्स एन, भाई ये एक्स एन क्या है, ये सेंटर से, जो स्क्रीन का सेंटर है, ये स्क्रीन है, इस स्क्रीन के सेंटर से एन नंबर की कोई फ्रिंज है, ठीक है। इसकी डिस्टेंस क्या है, एक्स या एक्स एन आप लिख सकते हो, ठीक है। तो ये हो जाएगा हमारा डेल इक्वल्स टू, देखो परपेंडिकुलर क्या है मेरा एक्स एन, यानी कि एक्स एन, ठीक है। अब बेस क्या है मेरा, देखो बेस ओ सी, और ओ सी किसके इक्वल है भैया, डी, डी, ठीक है। तो ये हो जाएगा डी, ओके। उसके बाद में small D. Finally we can write path difference equals to X N small D by capital D. ये बात सभी को समझ आ रही है, दिखाई दे रही है ना बोर्ड पे, ठीक है। मैं बोल रहा हूं यदि दिखाई नहीं दे रही है तो del equals to X N D, बस इसका मल्टीप्लाई कर दिया और नीचे कैपिटल डी। ये बात सभी को क्लियर, ठीक है। तो कहने का मतलब बेटा ये है कि हमने सिर्फ डेल्टा की वैल्यू, जो डेल है उसकी वैल्यू को हमने कैलकुलेट कर लिया एक्स डी और कैपिटल डी के टर्म्स में, ठीक है। अब हम लोग क्या करेंगे, दोनों की अलग-अलग कैलकुलेशन करेंगे, डार्क फ्रिंजेस के लिए, bright fringes के लिए। ये बात समझ में आई, ठीक है। चलिए तो देखो हमने अभी क्या फाइंड आउट किया, हमने डेल्टा की value find out, find out की और वो निकाली हमने X N D by capital D. अब इस टॉपिक को आगे पढ़ने से पहले ना थोड़ा पीछे जाओ। मैंने आपको इंटरफेरेंस ऑफ लाइट पढ़ाया, इंटरफेरेंस ऑफ लाइट की कैलकुलेशन बताई, कब इंटरफेरेंस होता है उसकी कंडीशंस बताई, लास्ट वीडियो में जाके देखो, ठीक है। उस वीडियो में आपको मिलेगा इसकी कंडीशंस, यानी कि कंडीशन का मतलब जो ये चीज़ आपको दिखाई दे रही है delta equals to X N D by D, ठीक है। इसका मतलब ये है कि इसको हम आगे एक्सपेंड करेंगे bright fringes के लिए और dark fringes के लिए। Bright fringes इंटरफेरेंस के केस में कम मिलती है, bright fringes जो मिलती है हमको, bright bright fringes जब भी मिलती हैं तो जो हमारा एन लैम्डा होता है, यानी कि एन जो लैम्डा होता है उसको हमें ज़रा ध्यान में रखना पड़ता है, यानी कि जो पाथ डिफरेंस होता है वो एन लैम्डा होना चाहिए। यहाँ पर एन वेरी करेगा, एन वेरी कराएंगे, एन एक नंबर होगा, ठीक है। यानी कि जो लैम्डा है, यानी कि जो डेल्टा है वो किसके बराबर होगा, एन लैम्डा के बराबर होगा। That means कि जो पाथ डिफरेंस है वो एन लैम्डा होना चाहिए। एन यहाँ पर क्या है, नंबर है, और जब वेरी करेगा तब आपका लैम्डा के साथ में पाथ डिफरेंस निकल के आएगा। ये चीज़ यदि आपको समझ नहीं आ रही है तो पिछली वीडियो में जाइए, वहाँ पर विद डायग्राम आपको सारी कंडीशंस भाई बताई हैं, ज़रा वो दो मिनट का आप उसमें समय दीजिए, कंडीशंस पढ़ के आइए और फिर से वापस इस वीडियो पे आइए, ठीक है। ये चीज़ आपको तभी समझ आएगा कि एन लैम्डा वेरी करने पर किस तरीके से कंस्ट्रक्टिव सुपर इम्पोजिशन होता है, कंस्ट्रक्टिव, जो हमारी कंडीशन बनती है सुपर इम्पोजिशन के केस में, सुपर इम्पोज के केस में वो कब बनती है, वो तो डायग्राम आपको समझाया गया है, ठीक है। जरा ये चीज़ आपको समझ आ गई होगी अब, अगर नहीं है तो कंडीशंस जाके देखिए, ठीक है। यानी कि एन लैम्डा आपका एन वेरी करेगा यहाँ पर, ठीक है। अब क्या करना है आपको, जो डेल्टा की वैल्यू है यहाँ पर उठा के रख दीजिए, सिंपली क्या हो जाएगा, X N D by capital D equals to N lambda. ये बात समझ में आई क्या सभी को? बस कुछ नहीं किया हमने, डेल्टा की वैल्यू उठा के इधर रखिए बस, ठीक है। जरा फिर से क्रॉस मल्टीप्लाई करिएगा, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो क्या होगा, क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे तो हमारा हो जाएगा X N D equals to D N lambda. ये बात समझ आ रही है सभी को? भाई मुझे क्या चाहिए, एक्स एन की वैल्यू। एक्स एन क्या है, एक्स एक डिस्टेंस है, ठीक है, एक एक्स एक डिस्टेंस है, लेकिन कौन, एक्स ये एन क्या है, ये एन नंबर की जो हमारी फ्रिंज है, एन नंबर की जो bright fringe है उसकी डिस्टेंस है सेंटर ऑफ द स्क्रीन से, ठीक है। ये बात समझ आई आपको। अब यहाँ से एक्स एन की वैल्यू निकालेंगे तो डी को कहाँ ले जाओ, इसके नीचे। तो हम क्या लिख सकते हैं, हम लिख सकते हैं X N equals to capital, देखो एन को आगे ले लो आप, एन लैम्डा डी अपॉन, और ये जो आपको डी दिखाई दे रहा है ये नीचे चला जाएगा, ठीक है। तो ये हमारा केस फर्स्ट हो जाएगा। तो भाई ये जो चीज़ थी ना, ये हमारा केस फर्स्ट था। क्या था, केस फर्स्ट था। ये जो चीज़ है केस फर्स्ट है। और ये क्या है, एक्स एन, और एक्स एन क्या है, bright fringes ले रखी है पी पॉइंट पर, जिसकी डिस्टेंस क्या है एक्स, और एन नंबर की फ्रिंज है वो सेंटर से। तो ये क्या है, हमारी bright fringes का जो पोजीशन है इस केस के अंदर आप निकाल सकते हो इस फॉर्मूले के थ्रू, ठीक है। तो ये फॉर्मूला याद रहेगा। तो केस फर्स्ट, ठीक है, केस फर्स्ट मिलेगा फॉर bright fringe, किसके लिए, फॉर bright fringe. ये बात समझ में आई, ठीक है। अब डार्क फ्रिंज के लिए पढ़ेंगे तो उसके लिए केस सेकंड पढ़ेंगे, ठीक है। तो देखिए अब हम पढ़ेंगे बेटा डार्क फ्रिंज के लिए, यानी कि केस सेकंड, केस सेकंड क्या कहता है, फॉर डार्क फ्रिंज या डार्कनेस। ये बात समझ में आ रही है आपको, ठीक है। देखो हमारी एक bright fringe है, bright fringe के बाद में डार्क बनेगा। देखो मैंने अभी आपको बताया था double slit experiment क्या था, यही तो था। एक बार bright fringe बनेगी, एक बार डार्क फ्रिंज बनेगी, फिर bright fringe बनेगी, फिर से डार्क फ्रिंज बनेगी, ये अल्टरनेट ये फ्रिंजेस बनती हैं, ठीक है। यदि मेरा ये क्या है, bright fringe ले लिया, सपोज that P point पर मैं यही तो निकाल रहा था, यदि मैं bright fringes को ले लूंगा तो उसके बाद कौन सी आएगी, डार्क फ्रिंज। तो सपोज that dark fringe इस पॉइंट पे आ गई, ठीक है। तो इसका मतलब ये है कि इसकी डिस्टेंस क्या है, एक्स एन प्लस वन ले ली मैंने, ठीक है। यानी कि अब मुझे इसकी पोजीशन चाहिए तो मैं क्या कर सकता हूँ कि जो मेरे को देखो यहाँ पे जो दिखाई दे रहा है ना, इसको मैंने डार्क फ्रिंजेस की जो डिस्टेंस है उसकी जो विड्थ है ना वो मैंने बीटा से रिप्रेजेंट कर दी। यहाँ पर सपोज that ये बीटा है, ठीक है। तो dark width of the dark width of the fringe, ठीक है, यानी कि जो हमारी डार्क जो फ्रिंज है उसकी विड्थ है बीटा, ठीक है। तो यदि मैं बीटा से इसको रिप्रेजेंट करूंगा तो जो बीटा की वैल्यू निकलेगी ना भाई, वो क्या निकलेगी, एक्स एन प्लस वन में से एक्स एन माइनस करना है, तो एक्स एन प्लस वन में से एक्स एन माइनस करना है। ये बात समझ आई आपको। देखो एक्स एन की जो वैल्यू है, अब एक्स एन की वैल्यू अभी आपने निकाली एन डी लैम्डा, ठीक है, क्या निकाली, एन डी एक्स एन की जो वैल्यू निकाली थी आपने small N capital D lambda upon small D, ठीक है भाई। ये लैम्डा दिखाई दे रहा है, क्या है, जब आपको मैं इंटरफेरेंस ऑफ लाइट जब पढ़ा रहा था तो एक वेवलेंथ नाम की कोई चीज़ पढ़ी है क्या, वेवलेंथ नाम की चीज़ पढ़ी है ना, तो भाई उसी का सिंबल है। ये क्या है, यहाँ पर ये एन लैम्डा की कंडीशन मैं आपको बताई थी, एन वेरी करेगा लैम्डा के ऊपर ही तो डिपेंड करेगा कि आपका कंस्ट्रक्टिव सुपरइम्पोजिशन होगा या कंस्ट्रक्टिव सुपरपोजिशन होगा या आपका डिस्ट्रक्टिव सुपरपोजिशन होगा, ठीक है। उसके बाद में अभी आपने निकाला एक्स एन की वैल्यू, बस सिंपल ही करना क्या है भाई, यहाँ पर हमें करना है देखो बीटा इक्वल्स टू, यहाँ पर जो एक्स एन प्लस आपको दिखाई दे रहा है, सिर्फ कुछ नहीं करना है, इनको क्या करना है, X N plus one, X N plus one में से माइनस करना है एक्स एन, ठीक है। तो किस तरीके से माइनस करेंगे इसको हम, ठीक है। तो इसको माइनस करने के लिए सिर्फ आपको कुछ नहीं करना है कि जो हमारा एन है, ये जो एन है इसमें बस प्लस वन चिपकाना है, यानी कि ये हो जाएगा हमारा एन प्लस वन, ठीक है, delta D lambda upon small D minus, ये दिखाई दे रहा ना आपको, N D lambda upon D. ये चीज़ आपको दिखाई दे रही है क्या, कोई चीज़ कॉमन है क्या इनमें, ठीक है। तो कॉमन अगर है तो ठीक है लीजिए, नहीं तो डायरेक्टली आप इसे सॉल्व कर सकते हैं। Beta equals to D capital D lambda upon small D, भाई ये सॉल्यूशन होके आ जाएगा बीटा। और ये बीटा क्या है, ये विड्थ है किसकी, dark fringes की। तो जब dark fringes की विड्थ पूछी हो तो आप इस फॉर्मूले को लगा सकते हो क्या, D lambda by D small D, okay. और जब आपसे bright fringes की पूछा जाए तो आप इसको लगाओगे, ठीक है। तो ये हमारा पहला फार्मूला था, ये हमारा सेकंड फार्मूला है। तो बस ये दो फार्मूले का खेल है यार, सिंपल ही आप कर लेना, ठीक है। चलिए ठीक है, अगला टॉपिक पढ़ते हैं। अगला टॉपिक क्या कहता है?